सुपन सास्त के अनुसर सपनों का देखना आगामी जीवन से जुड़ा हुआ होता है कुछ सपने सुप संकेत देते हैं तो कुछ सपने असुप संकेत देते हैं यह जीवन में आने वाली मुसीवत एवं खुसियों का संकेत देते हैं कई सपने मन में डर बना देते हैं क्योंकि सपना देखने के बाद व्यक्ति को उसके साथ कुछ गलत होना दिखाई देता है। लेकिन कई सपने ऐसे हैं जिन पर देखने से आने वाले निकट भविश में आप धनबान बन सकते हैं। ऐसा संकेत देते हैं। जोतिस आचारे पंडित पंकच पाठक के अनुसार बताया गया कि सनातन धर्म में स्वप्न सास्त का पिसेस महत हुए इस सास्त्र में विवन प्रकार के सपनों के बारे में बिस्तार से बताया गया है सपनों के अनुसार अच्छा या बुरा संकेत हमें मिलता है ऐसे में कई सपने किसी भी माध्यम से आपकी आमदनी बढ़ सकती है इसके संकेत देते हैं तो आएए जानते हैं वहे कौन से सपने हैं जिनने देखने से हमारे लिए सोभ होता है जो कुछ भी हम सपन में देखते हैं उनमें से कुछ वस्तूओं का हमारे जीवन से या आने वाले भविश्य से आने वाले समय से उनका संबंद रहता है या एक इंडिकेशन है या एक दिसान रृष है या या संकेत है इसको देख करके हम आगामी भविश्य संबंद सुछ विष्यार पामने रख सकते हैं कुछ आपने ऐसे होते हैं जिनके संकेत या फल आसरव होते हैं कुछ सवपन ऐसे होते हैं, जिनके संकेत जो हैं सोग भी होते हैं, कोई सवपन धनकारक होते हैं, कोई सवपन जो है दराबने भी होते हैं, जिनको देखतर के व्यक्ति के मन में भायरिक भी उत्पन हो जाता है, तो अभी हम बरतमान में जो धनकारक सवपन हैं, जिनको देखन से धन के योग बनते हैं इस पर हम विशार करते हैं यह उस अपन में वैक्ति उल्लू को देखता है तो यह मा लक्षमी का बाहन है और निश्यती यह उल्लू को हम बैठे उए देखते हैं तो धन लाद्थ की योग हमारे जीवन में आने वाले समय में बनने जा स्वपन का फल कह सकते हैं। यदि हम अलमारी या क्जोरी देख रहे हैं स्वपन में तो यह भी आने वाले समय में धन तंबन भी जो भी हमारे जीवन में परिशानी चल रही है तो परिशानी दूर होने का संकेत है। तीसरा यदि हम स्वपन में आम का बगीचा देख रहे हैं तो आम के बगीचे का स्वपन देखना ये एक बिरलतम स्वपन हैं। ये सामाने लोगों को इस प्रकार का स्वपन नहीं आता। हजारों लाखों में किसी एक बगीचे को स्वपन में देखाई देता है। तो यहां स्वपन भी सो फलकारक है, मंगलकारी फलकारक है। इस निश्वित हमारे जीवन में सकरात्मक और लावदायक फलकी हमारे जीवन में प्राप्ति होगी। चोता है गरोड। यदि हम अबहारे जीवन में गरोड को देख रहे हैं। गरोड। पक्षी जो है वो भगवान यूई पलनहार है। जंदीश्व्न नाराइन हैं। उनका बाहन कहा जाता है। यदि हमझे आने मृतले समय में दके साति साथ मान सम्मान प्रतिश्था की टा अप्ति होगी ऐसा इस अपने का हल कहा देया है।